Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. हमें कुछ प्लांट्स तैयार करने थे जो कि हमें गिफ्ट करने हैं और कौन-कौन से वो प्लांट्स हैं और कैसे हमने उनको तैयार किया, आज हम आपसे यही शेयर करेंगे। तो कुछ दिन पहले हमने लेमन प्लांट की एयर लेयरिंग का रिजल्ट आपसे शेयर किया था, कैसे हमने गुट्टी विधि से नया पौधा तैयार किया, वो भी केवल 27 दिन में। तो उसमें से एक गुट्टी तो हमने कट कर ली थी, लेकिन एक को कट नहीं किया था। तो अब हमें जब ये गिफ्ट करना है तो आज हम इसको कट कर ही लेते हैं। और इसमें भी रूट्स बन गई थी, उस वीडियो में हमने आपको दिखाया था। तो पूरी प्रोसेस के लिए आप वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। तो अभी हमने सेकंड एयर लेयरिंग को भी कट कर लिया है, क्योंकि उस वीडियो के बाद हमें लगा था कि कहीं व्यूअर्स ये ना सोचे कि हमने एक ही एयर लेयरिंग उन्हें दिखाई, तो आज आपको दूसरी एयर लेयरिंग भी दिखा देते हैं। और उसमें तो मिट्टी हट गई थी रूट्स पर से, देखिए इसमें से बिल्कुल मिट्टी नहीं हटी है, क्योंकि पॉली बैग हमने बहुत आराम से कट किया। तो अभी हम इसको तैयार करते हैं। तो इसके लिए हमने नर्सरी से जो प्लांट्स आते हैं, कभी-कभी वो कोई-कोई पॉली बैग सेफली निकल आता है प्लांट से बाहर, उसको हम रख लेते हैं और उसका रीयूज़ करते हैं। अब ये पॉटिंग मिक्स गुलदाउदी का ही बना हुआ रखा था, इसमें खाद मिला हुआ है जो कि हम गोबर की खाद मिक्स करते हैं, तो वो ही है, और उसमें थोड़ी मिट्टी मिली हुई है। और इस एयर लेयरिंग को कट करके हमने इसमें शिफ्ट कर दिया और बाकी ऊपर से थोड़ी मिट्टी भर देंगे। अभी पॉटिंग मिक्स तैयार नहीं है तो थोड़ा सा एक मुट्ठी गोबर की खाद लेंगे, उसको थोड़ा सा एक लेयर बना करके और ऊपर से फिर से मिट्टी भर देंगे। वापस से ये प्लांट जहाँ जाएगा वो अपने अकॉर्डिंग इसको नए पॉट में नए पॉटिंग मिक्स के साथ शिफ्ट कर देंगे। तो ये हमने मिट्टी को इस तरह से भर दिया और फिर अच्छे से वाटरिंग कर देंगे। ये जो नर्सरी वाले पॉली बैग्स होते हैं इसमें साइड्स में होल्स होते ही हैं, यानी कि हमें कट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसमें अगर ज़्यादा पानी हो भी जाए तो वो ड्रेनेज होल जो इसमें बनाए गए हैं उनसे बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से हमने ये लेमन की एयर लेयरिंग तो इसमें शिफ्ट कर दी। अब वही जो हमने वीडियो में बताया था कि एक्स्ट्रा इसकी लीव्स भी कट कर देंगे, जिससे प्लांट्स अपनी रूट्स को फैलाने में फोकस करेगा। और अभी ग्रोइंग सीजन है, सितंबर है, तो अभी इसकी रूट्स फैल जाएंगी बहुत आराम से इस पूरे पॉली बैग में। तो इसमें वाटरिंग कर देते हैं अच्छे से। और इस तरह से जब हम प्लांट्स तैयार करके गिफ्ट करते हैं तो ये अपनी जगह से हिलते नहीं हैं प्लांट्स, और ऐसे के ऐसे रहते हैं, तो रूट्स आराम से सेट हो जाती हैं। अगर आप इस एयर लेयरिंग को कट करके भी गिफ्ट करना चाहें तो भी कर सकते हैं, क्योंकि जो कटिंग हमने कट की है उसके साथ जो रूट्स हैं वो मिट्टी से बंधी हुई हैं, उसको मिट्टी मिल रही है तो वो मरेगा नहीं, चाहे दो दिन हो जाए चाहे तीन दिन हो जाए। दो तीन दिन में उसको ऐसे ही रखा रहने दे सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। यानी कि इस पॉली बैग में लगाना ज़रूरी तो नहीं था, हम चाहते तो ऐसा का ऐसा उनको एयर लेयरिंग कट करके सेंड कर सकते थे। अब ये सेकंड कटिंग है जो कि हमने एरेंथेमम की ग्रो की थी। अभी कुछ दिन पहले ही वीडियो हमने शेयर की थी, एरेंथेमम को नए पॉट में शिफ्ट किया और उसकी कुछ कटिंग्स ग्रो कर दी थी, तो वही कटिंग है, इसमें रूट्स बन चुकी हैं और एक छोटी सी और कटिंग है, तो एक ही पॉली बैग में हम इसको लगा देते हैं। जहां ये जाएगा वो अपने अकॉर्डिंग इसको पॉट में या ज़मीन में लगा देंगे। बहुत ही ईजीली ग्रो हो जाता है एरांथेमम, इसको तो बिल्कुल देखभाल की खास ज़रूरत नहीं होती। तो इसको हमने एक सर्फ के पैकेट में नीचे इसमें होल कर दिए हैं, ड्रेनेज होल कट कर दिए हैं और फिर पॉटिंग मिक्स भर के हमने इसको भी लगा दिया और हल्की सी वाटरिंग कर दी। वाटरिंग करने से मिट्टी सेट हो जाती है, रूट्स बंध जाती हैं एक तरह से और हिलती नहीं है सफ़र में जाने से। और ये जो है ये हमारा Devil's Backbone है, इसकी भी हमने एक कटिंग लगाई थी अभी कुछ दिन पहले और इसमें भी रूट्स बन गई थी, ऐसे ही लगा दी थी बिना किसी खास देखभाल के। और देखिए इसमें भी रूट्स बन गई। तो अभी हम टेम्परेरी लेमन के पॉट में ही इसको लगा देते हैं ग्रो बैग में, जहाँ ये जाएगा वो इसको निकाल करके नए पॉट में शिफ्ट कर लेंगे। और बाकी कुछ और कटिंग साथ में रख दी हैं। तो ये अभी कल हमने लगाया था, आज तैयार हो चुके हैं प्लांट्स जाने के लिए। आप चाहें तो इनको एक कार्टन बॉक्स में भी रख सकते हैं, उससे ये अपनी जगह से नहीं हिलेंगे। लेकिन अगर गाड़ी से या कार से जा रहे हैं तो आप ऐसे ही दे सकते हैं, ट्रेन वगैरह से जा रहे हैं तो आप कार्टन बॉक्स में रख सकते हैं, उससे प्लांट डिस्टर्ब नहीं होते हैं। ये कुछ कटिंग्स हैं, कैलेंचो की कटिंग है और कुछ नींबू की कटिंग है जो कुछ दिन पहले हमने हार्वेस्ट किया था, और ये एक ब्रायोफाइलम की कटिंग है। तो इस तरह से जो कटिंग्स होती हैं वो भी हमने रख दी हैं। अभी इनमें रामा, श्यामा और बद्री तुलसा जी और ऐड करनी है, वो भी ऐड कर देंगे और हमारा ये गिफ्ट तैयार हो चुका है। और गिफ्ट पार्सल जाने से पहले ही हमारा रिटर्न गिफ्ट भी आ चुका है जो कि आपसे कल शेयर करेंगे। आज की वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो कल की वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, काफ़ी अच्छी लगेगी आपको। ऐसा नहीं है कि हम ही गिफ्ट करते हैं, हमारे लिए भी गिफ्ट आते हैं, तो आपसे कल शेयर करेंगे। Thank you.